हेलो गाइस, आज WEIGHT TRAINING की वीडियो डाल रहा हूँ। तो थोड़ा आप वार्मिंग अप के बाद ये पहले स्टार्टिंग में शोल्डर वगैरह वार्म अप कर सकते हैं। एक्सटर्नल रोटेशन बोलते हैं इसको, थेराबैंड बांध के और उसको अंदर की तरफ शोल्डर को पुल करना, ठीक है। Then, आप इसको एक्सटर्नल भी कर सकते हो, बाहर की तरफ भी कर सकते हो, बोथ हैंड की करनी है आपको। और ये इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप स्नैच वगैरह कर रहे हो या क्लीन या कुछ भी वो करते हो तो उसमें आपके इंजरी के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है। लेफ्ट एंड राइट दोनों की करनी है, और अंदर और बाहर की साइड, और बॉडी स्टेबल रखनी है, शोल्डर पीछे की तरफ स्क्वीज़ करके, ठीक है। और प्रॉपर वार्मिंग अप आपको बहुत ज़रूरी है। वार्मिंग अप नहीं करोगे तो इंजरी के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। चाहे आपने कितना भी वार्म अप, ए बी सी और स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करी है, then फिर भी स्ट्रेंथनिंग थोड़ी थोड़ी कर सकते हैं बिफोर वार्मिंग अप। पाँच मिनट लगते हैं बस इनको, पाँच मिनट के अंदर आप ये सारी चीज़ें कर लेना, ठीक है। इससे पहले मैंने वन किलोमीटर रनिंग करी है, then वो चीज़ें करी है। ओके, अब ये स्क्वीज़ करना है पीछे की तरफ, स्कैपुला स्लो छोड़ना है आगे को और पीछे को फास्ट खींचना है, स्क्वीज़ करके रखना है। ऐसे आप खड़े हो जाओ, डाउन टू अप, मतलब आगे डाउन रखना है, पीछे अप रखना है। अगर आपकी शोल्डर स्ट्रेंथ बहुत कम है तो ये चीज़ कंटिन्यूज, आ, कर, करते रहना, भले ही आप वीक में थ्री टाइम्स कर सकते हैं, ये चीज़ ज़रूर करनी। आप जो जिम मल्टी जिम करते हैं उसमें भी जाके ये मशीन के साथ भी कर सकते हैं, ठीक है। कोर को टाइट रखना है इसमें, आर्च नहीं करना पीछे को। अब ये ऊपर वाले शोल्डर को आगे की तरफ एटर्नल पुल करना है, और इसमें इंजरी नहीं आनी चाहिए। ये चीज़ है कि किसी तरह का पेन या झटके के साथ आपको नहीं करनी, स्लो स्लो एकदम फ्लो के अंदर करनी है। दूसरे हाथ से आप बैंड को पकड़ सकते हैं, अगर कोई पीछे कवर करने वाला है, बांध बांधने वाला है, वो भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें का ध्यान रखना है आपको। और नेक्स्ट आ जाएगी इसको फिर दूसरे हाथ से, लेफ्ट हैंड से करनी है, सेम फ्लो में करनी है आपको, झटका नहीं करना। और इजी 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 आगे से फील करना है, अंदर मसल आपका शोल्डर मोबिलिटी में आए, घूमे प्रॉपर, ठीक है। तो WEIGHT TRAINING की आज वीडियो है, ज़्यादा WEIGHT TRAINING नहीं उठाऊंगा क्योंकि मैं इतना बिलीव नहीं करता हूँ ज़्यादा हैवी WEIGHT TRAINING के ऊपर। तो इजी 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 वो सारी चीज़ें करनी है। इसके बाद डायरेक्ट हम चले जाएंगे WEIGHT TRAINING room के अंदर। तो हो सकता है थोड़ी ब्लैक बनी होगी वीडियो, बट नो वरीज, वो मेरा मेन मोटिव यही था कि आपको वो सही बताऊं। तो ये देख लो, क्लीन का वार्मिंग अप करना है पहले आपको, खाली विद रॉड। और इससे पहले मैंने गुड मॉर्निंग एक्सरसाइज भी कर ली थी। अब स्टार्टिंग करते हैं सिक्सटी के जी से, तो पाँच छः रेपिटेशन देने हैं।
बस अगर आपका ग्रिप छूटता है या रॉड मूव होती है तो आप ये चीज़ करें कि हाथों पे वो ग्रिपर होते हैं, वो पहन सकते हैं। और बेल्ट वगैरह लगा के इसलिए कि सेफ्टी फॉर सेफ्टी ऐसा नहीं है कि ये इतना उठाना हैवी लग रहा है मेरे को बट फॉर सेफ्टी बेल्ट लगाता हूँ। तो इनर बेल्ट एक और लगा रखी है, ऊपर से दूसरी ये लगा रखी है। तो इसके पाँच से छः रेपिटेशन करने हैं स्लो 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 कोई ज़्यादा फास्ट वो करने की ज़रूरत नहीं है। और बैक जब उठाएँ तो एकदम स्टेबल बैक हो। और मैं ऊपर होल्ड बिल्कुल नहीं करता because of एक तो थोड़ा शोल्डर इंजरी के कारण मैंने ज़्यादा उठाता नहीं हूँ और ऊपर होल्डिंग बिल्कुल भी नहीं करता हूँ। ठीक है? ऐसे ही सेम नेक्स्ट सेट आ जाएगा एटी के जी का। दस दस की डाल दूँगा। तो जो बिगनर्स हैं उनको ये नहीं है कि मैं क्लीन कर रहा हूँ तो आप क्लीन उठानी शुरू कर दो। आपको इजी स्मूथ ये चीज़ करनी है कि लाइट वेट पे करना है आपको। आपको करनी ही नहीं है। अगर करो भी तो थर्टी फोर्टी के जी तक कर लो तो कोई इसका आपको वो नहीं है कि आपके इंजरी बैठेगी या कोई ऐसी दिक्कत आएगी। So please secure your muscle first okay power strength automatic आप डेली करोगे तो आ जाएगी आपके अंदर। ये दूसरा सेट है रेपिटेशन फोर या फाइव होंगे बस। ओके फाइव के जी की टू प्लेट्स हंड्रेड के जी हो गया। तो इसके चार बैक स्टेबल रखनी है, बैक सीधी रखनी है। उसके बाद इसके चार सेट रेपिटेशन करूँगा। वो then मेरा ख्याल वन ट्वेंटी तक करूँगा, ज़्यादा नहीं करूँगा। ये देखो, बस इतनी पुल कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ। ज़्यादा ऊपर हमें होल्ड नहीं लेनी because we are not a lifter. आप लिफ्टर हैं तो आपको क्लैरिटी की ज़्यादा ज़रूरत होगी। अगर आप लिफ्टर नहीं हैं तो फिर आपको कॉमन बस पुल करो हल्का, आपको शोल्डर स्ट्रेंथ चाहिए तो शोल्डर स्ट्रेंथ पुल करने से आ जाती है। ठीक है, मेन मोटिव है अपना इंजरी फ्री रहना। पावर स्ट्रेंथ गेन करनी है it's okay, but injury free रहना, then आप इजीली वो चीज़ कर जाओगे। तो एक्चुअली इसके पीछे साउंड चल रहे हैं तो शायद आवाज़ डिस्टर्ब हो रही होगी मेरी, बट ओके नेक्स्ट सेट। उसके बाद थोड़ी ये मैं बीच बीच में रिकवरी लेके वो करता हूँ, तो इसमें कंटिन्यूस दिख रहा है आपको, ठीक है। तो आपको कम से कम एक सेट के बीच में वन मिनट टू मिनट की रेस्ट लेनी है आपको, then फिर अगेन आपको वो करना है। तो अगर ग्रिपर है तो सिक्योर है कि रॉड छूटने का डर नहीं होता, गिरेगी नहीं नीचे, ड्रॉप नहीं होगी रॉड, वेट ड्रॉप नहीं होगा। तो ये इसलिए मेरा मेन मोटिव था कि वो मैं लगा के रखूँ ग्रिपर। तो ये मेरा क्लीन का सेट है, उसके बाद नेक्स्ट सेट स्क्वाट का है।
ओके, तो ये कंपलसरी सेट्स हैं अपने जो हमें लिफ्टिंग के अंदर ज़रूरत पड़ती पड़ती है जिनकी थोड़ी गेनिंग पावर की स्ट्रेंथ इंक्रीज करने की, तो ये वो इजी इजी WEIGHT TRAINING है। ज़्यादा लिफ्टिंग के ऊपर ध्यान आप लोग मत देना, क्योंकि लिफ्टिंग ज़्यादा बहुत पावरफुल होके भी कोई फ़ायदा नहीं है। हमें जेवलिन फेंकनी है सिर्फ 800 ग्राम की, तो एक स्टेबल पावर की ज़रूरत होती है इसके अंदर, तो ऐसी कोई वो दिक्कत नहीं है। बस कोशिश करो कि आप स्टेबिलिटी के ऊपर जाओ, आप टेक्निक प्रॉपर परफेक्ट करो, वो मेन मोटिव वो है। बाकी जो मैंने कल वीडियो डाली थी उसके अंदर भी काफ़ी लोगों ने बोला था सही वीडियो है, वो सही इसलिए थी कि जिसके अंदर मेन रोल ये था कि किसी के हवा के पीछे लग के, आप पॉपुलैरिटी के पीछे लग के गेम में मत आओ एकदम से ही, ठीक है। ये बैक स्टेबल करके उठा के इसके थ्री टू फोर रेपिटेशन करूँगा। तो जिनका जो होल्ड ज़्यादा करते हैं वो गलत नहीं है, वो कर सकते हैं, बट कम वेट पे कर लिया करो, ऊपर जाके होल्ड अप मत करा करो। ओके, नेक्स्ट सेट स्क्वाट का आ जाएगा, सेवेंटी नहीं हंड्रेड के जी से फर्स्ट सेट करूँगा मैं। विदाउट बेंच करता हूँ, जैसे करनी हाफ ही है मेरे को, मैं फुल नहीं करूँगा, बट बिना बेंच के, आदत है मेरी कि बिना बेंच के करता हूँ। तो आप भी कोशिश करें कि स्टार्टिंग में जो बिगनर्स हैं वो विद बेंच कर सकते हैं, वो उसके लिए आपको खाली बिना बेंच के नहीं करने की ज़रूरत है। और बिगनर्स के लिए बहुत हैवी ऊपर तक जाने की ज़रूरत नहीं है, वो लाइट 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 से ही करें। वेट प्रॉपर स्टेबल रखने के लिए हील के नीचे मैं दो प्लेट वो लगा ली है ताकि हील मेरी पीछे से अप रहे। बस इतना ही, देखो हाफ ही जा रहा हूँ, बट कोशिश करें कि आप जब स्क्वाट करें तो नी आगे की तरफ ना निकले, पीछे ही जाएं। तो चार चार रेपिटेशन, बस ज़्यादा रेपिटेशन भी नहीं करने। चार रेपिटेशन में आपके ऊपर लोड भी नहीं आता और ये कोई इतनी हाई पोटेंसी WEIGHT TRAINING भी नहीं होती फिर, ठीक है, इजी इजी रहता है। अब वन ट्वेंटी हो जाएगा, तो वन ट्वेंटी के भी चार रेपिटेशन। तो आप कोशिश करो बस कि आपको ज़्यादा लिफ्टिंग हैवी ये सब के पीछे मत, एकदम से मत भागो, ये बढ़ती रहती है, अपने आप बढ़ेगी। हमें थ्रो के ऊपर फोकस करना है, थ्रो के ऊपर फोकस करेंगे तो थ्रो बढ़ेगी, लिफ्टिंग के ऊपर फोकस करेंगे तो लिफ्टिंग बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और अपनी सबसे पहले सिक्योर करके चलो, मैंने अपने नी के ऊपर भी बैंडेज लपेट रखी है ताकि मेरे को नी के अंदर कोई पेन वगैरह ना आए। तो आप भी ऐसे स्मूथ वो लपेट सकते हैं, कवर कर सकते हैं, cover your knee first, okay, और लूज कवर करने हैं उनको, बस ऐसे हाफ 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 करते रहो। बट आप बेंच के साथ करें, अगर कोई सीनियर एथलीट है तो वो विदाउट बेंच करते हैं, वो कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम।
और नेक्स्ट आ जाएगी इसके बाद मेरा ख्याल मैं शायद करूँगा डेड लिफ्ट। तो डेड लिफ्ट के भी वही same two three two three sets, special चार पाँच लिफ्टें करता हूँ बस, ज़्यादा नहीं करता हूँ। पुल ओवर कम करता हूँ, बट इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, कम करता हूँ वीक में एक दो, एक बार या दो बार करता हूँ, कि वो हमें मेरी ज़्यादा मैं बढ़ाता नहीं हूँ उसको, एक बस लेवल तक जाके करता हूँ, जैसे कि पचास साठ सत्तर की कर ली बहुत है। तो कुछ नहीं होता लिफ्टिंग ज़्यादा उठाने से, आप थ्रो ज़्यादा दूर नहीं मारते हो, ये कहीं का रूल नहीं है, बिल्कुल भी रूल्ड आउट है। स्ट्रेंथ पावर आप बहुत तरीकों से हो जाती है, आप जर्क कर सकते हैं, बैक जर्क जिसको बोलते हैं, फ्रंट जर्क कर सकते हैं, वो चीज़ है। तो अभी ये आ, मेरा ख्याल वन फोर्टी फिफ्टी हो गया होगा, तो वन फोर्टी फिफ्टी के भी सेम चार रेपिटेशन बस, कुछ हैवी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो कॉमन कॉमन सी WEIGHT TRAINING रखो जिससे आप वो कर पाओ इजी। तो हाँ सच, बीच में रिकवरी पानी वाटर वगैरह लेते रहें, और रिकवरी ड्रिंक जो भी आपका बी सी अमीनो एसिड्स हैं वो लें, क्रेटिन है तो क्रेटिन लें थोड़ी थोड़ी, ज़्यादा नहीं कि आपको लेनी कि आप एकदम से पूरी बॉटल ख़त्म कर दो एक ही बार में। स्लो डाउन स्लो डाउन आप करते रहो, इजी इजी, मसलों को स्ट्रेच वगैरह करो और then फिर से अपना सेट के ऊपर एफर्ट लगाओ। ठीक है, तो लास्ट सेट है ये शायद, चार रेपिटेशन इसके लगाने हैं तो इनफ है ये चार रेपिटेशन ही। मैं वीडियो बाकी क्लैरिटी नहीं है आई क्योंकि अंदर थोड़ा शेडो पड़ रही थी, तो इसलिए वो चीज़ मैं नहीं कर रहा हूँ। तो इसके अंदर आप कोशिश करें जो पैर है ना उनको बाहर की तरफ रखें थोड़ा स्क्वाट में। ये पुलिंग आ गई, डंबल पुलिंग, ये कंपलसरी एक्सरसाइज है for your scapula, shoulder stability के लिए, ये जरूर करें। बोथ हैंड भी कर सकते हैं ऐसे बेंच के ऊपर लेइंग डाउन करके, बट सिंगल में ज़्यादा एफर्ट रहता है, बोथ में आप पूरा प्रॉपर ऊपर तक खींच नहीं पाते हो। जो एल्बो है वो अब हमारी बैक से बहुत ऊपर जानी चाहिए और स्क्वीज़ करना है पिछले वाले मसल को। ठीक है, तो ये मेरे आगे साथ में स्क्वाट ख़त्म हो गई, तो अब साथ में ये चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। जैसे ये साढ़े सात किलो का डंबल आ गया, इसके साथ थोड़े सात आठ डम लगाने हैं रेपिटेशन। इसके बाद नी की एक्सरसाइज भी करनी है, बट ज़्यादा हैवी कुछ नहीं करने की ज़रूरत। आप WEIGHT TRAINING के पीछे पागल मत बनना कि वर्ल्ड लेवल पे जो ज़्यादा WEIGHT TRAINING करते हैं, आपने देखी होगी, बहुत सारे एथलीट्स देख चेक कर लो आप, सिर्फ जोहानस वेटर को छोड़ के कोई भी एथलीट जो जेवलिन थ्रोअर है वो ज़्यादा लिफ्टिंग नहीं करते।
तो वो चीज़, ये बीच में थोड़ा बहुत एंटरटेन गाने वाने सुनने के लिए। तो इससे क्या होता है, थोड़ा अपने फेवरेट गाने होते हैं तो उनसे थोड़ा मूड अप रहता है। आ, कुछ एथलीट हेडफोन भी यूज़ करते हैं, वो भी बेस्ट है। बट हेडफोन यूज़ करो, <laughs> बिल्कुल करो। आ, किसी की बात, कोई आपका कोचेज़ हैं वो आपको आवाज़ दे रहे हैं तो वो इग्नोर नहीं होनी चाहिए। इस चीज़ का थोड़ा वो कर लेना आप।